Hello guys, welcome back to the channel. आप सभी का फिर से स्वागत है D commerce में। दोस्तों, हमने पिछले वीडियोस में चैप्टर नंबर 5 तक सारे जो चैप्टर्स और उनके क्वेश्चंस हैं वो कंप्लीट कर लिए हैं। तो अगर अभी तक आपने वो नहीं देखे तो आप डेफिनेटली मेरा चैनल चेकआउट कर सकते हो, जहां पर आपको सारे वीडियोस अवेलेबल होंगे। अब दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर 6 को स्टार्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले ट्रायल बैलेंस और rectification of errors. सबसे पहले चैप्टर के नाम से आपको क्या समझ आ रहा है, एक ट्रायल बैलेंस बनाना हमें सीखना है और दूसरा जो भी गलतियां हुई हैं उनको सुधारना सीखना है। दोस्तों यहाँ पर इस चैप्टर में दो पार्ट में डिवाइड है ये चैप्टर। पहला जो है ट्रायल बैलेंस के ऊपर बात करता है, ट्रायल बैलेंस कैसे बनाते हैं, कितने टाइप के ट्रायल बैलेंसेस होते हैं, ये सब बात करता है। इसके बाद कितने टाइप के एरर्स होते हैं, कौन से एरर्स ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट करते हैं, कौन से एरर्स ट्रायल बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते, और एरर को सही कैसे किया जाता है, कैसे उसकी जनरल एंट्री पास की जाती है, ये सारी चीज़ें दोस्तों हम अभी स्टार्ट करेंगे यहाँ पर इस वीडियो में। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम जो है खाली ट्रायल बैलेंस को डिस्कस करने वाले हैं और अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स को, और उसके अगले वीडियो में जो है हम इसके क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए बिना वेट किए यहाँ पर ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने अभी तक जो सीखा है वो ये सीखा है कि कैसे एक वाउचर से एक जनरल एंट्री पास की जाती है। जो भी जनरल एंट्री पास की जाती है उसमें एक अकाउंट डेबिट होता है, एक अकाउंट क्रेडिट होता है। इसके बाद कितने टाइप के अकाउंट होते हैं, एक होता है एसेट्स, एक होता है लायबिलिटीज, एक होता है एक्सपेंडिचर और एक होता है इनकम। ये आपने सीखा। अब दोस्तों यहाँ पर इसके बाद आपने सीखा कि लेजर में जो पोस्टिंग की जाती है वो पोस्टिंग कैसे की जाती है जनरल एंट्री से, और लेजर का बैलेंसिंग फिगर कैसे निकाला जाता है। लेजर में अगर कोई अकाउंट डेबिट हुआ है तो उसके डेबिट साइड में लिखते हैं और कोई अकाउंट क्रेडिट हुआ है तो उसके क्रेडिट साइड में लिखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर उसके आगे का प्रोसीजर क्या है, सबसे पहले जनरल एंट्री पास होती है, दूसरा होता है उसकी पोस्टिंग और तीसरा बनता है लेजर के बाद ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस दोस्तों बेसिकली होता क्या है ये मैं आपको समझा देता हूँ। जो भी अकाउंट के डेबिट बैलेंस होते हैं और जो भी अकाउंट के क्रेडिट बैलेंसेस होते हैं, जब हम लेजर बनाते हैं तो अगर आप उन डेबिट का टोटल और क्रेडिट का टोटल करोगे तो दोनों मैच हो जाएंगे। क्यों मैच होंगे? क्योंकि हम जो भी जनरल एंट्रीज मारते हैं वो हमेशा टैली एंट्रीज होती है, यानी कि उसका डेबिट और क्रेडिट हमेशा टैली होता है, और फिर हम उसी को लेजर में पोस्ट करते हैं, तभी भी हम डेबिट और क्रेडिट को एक समान पोस्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो बैलेंस निकल के आना चाहिए ट्रायल बैलेंस का वो हमेशा सेम रहना चाहिए, डेबिट और क्रेडिट दोनों साइड का सेम रहना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर Trial balance जो है वहाँ पर अगर आपको मीनिंग जानना है तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। मैंने आपको इन शॉर्ट बता दिया कि ट्रायल बैलेंस इसीलिए बनाया जाता है क्योंकि आपको ये पता चले कि क्या आपकी कोई गलती हुई है और अगर गलती हुई है तो कहाँ पर हुई है, ये आइडेंटिफाई करने के लिए। और ट्रायल बैलेंस के बाद दोस्तों बनता है फाइनल अकाउंट्स, जहाँ पर आता है trading account, profit and loss account और बैलेंस शीट। तो ये बनाने के लिए भी आपको ट्रायल बैलेंस बनाना पड़ता है। अब दोस्तों आते हैं यहाँ पर सबसे पहले ट्रायल बैलेंस के फॉर्मेट में। तो आप देख सकते हो कि ट्रायल बैलेंस का फॉर्मेट एकदम ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले आएगा अकाउंट का टाइटल, यानी कि कौन सा अकाउंट आप लिख रहे हो। फिर आएगा लेजर फोलियो, उसके बाद आएगा डेबिट बैलेंस, उसके बाद आएगा क्रेडिट बैलेंस। ठीक है दोस्तों, अब आपको यहाँ पर ये प्रोफॉर्मा याद रखना है और इसी प्रोफॉर्मा से पूरे ट्रायल बैलेंस के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे बहुत ही ईजिली। अब आते हैं दोस्तों यहाँ पर ट्रायल बैलेंस बनाने के स्टेप्स क्या क्या होते हैं। तो सबसे पहले आपको जितने भी अकाउंट है उन सबके बैलेंसेस निकालने होंगे, जो भी लेजर अकाउंट आपने बनाया है उन सबके बैलेंस निकालने होंगे। उसके बाद लिस्ट ईच अकाउंट, यानी कि हर अकाउंट का नाम ट्रायल बैलेंस में लिखना होगा और फिर उसका डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस, अगर डेबिट बैलेंस है तो डेबिट साइड में, क्रेडिट बैलेंस है तो क्रेडिट साइड में लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों टोटल करना होगा डेबिट बैलेंस का और टोटल करना होगा क्रेडिट बैलेंस का। इसके बाद जो भी आपका आंसर आएगा वो हमेशा जो है इक्वल होगा, हमेशा इक्वल होगा। अगर इक्वल नहीं हो रहा है तो आपको ये समझ आ जाएगा कि कुछ ना कुछ गलती हुई है। ये होता है दोस्तों ट्रायल बैलेंस बनाने का तरीका। इसके बाद क्यों बनाया जाता है ट्रायल बैलेंस? अर्थमेटिकल एक्यूरेसी के लिए, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया। कुछ अगर गलती हुई है तो उसको लोकेट करने के लिए और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को बनाने के लिए ट्रायल बैलेंस को बनाया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर आते हैं कि आपको ये बात पता होनी चाहिए कि कौन से अकाउंट का कौन सा बैलेंस होता है। तो मैंने आपको पहले बेसिक्स में पढ़ाया था कि अगर कोई भी एक्सपेंस है तो वो हमेशा डेबिट बैलेंस में होता है, कोई भी एसेट है तो वो हमेशा डेबिट बैलेंस में होता है, कोई भी लायबिलिटी है तो वो हमेशा क्रेडिट बैलेंस में होता है और कोई भी कैपिटल से रिलेटेड चीज़ें हैं तो वो हमेशा क्रेडिट बैलेंस में होंगी। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है और उसके बाद उसके बैलेंस को लिखना है। और दोस्तों डेटर का बैलेंस होता है डेबिट, क्रेडिटर का बैलेंस होता है क्रेडिट। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं तो आपको ये बताना है कि उसका कौन सा बैलेंस होता है। ठीक है दोस्तों, अब देखो दोस्तों कैपिटल क्या है? कैपिटल क्रेडिट बैलेंस होता है, मैंने अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले कैपिटल लायबिलिटी होती है। लैंड्स एंड बिल्डिंग क्या है? Asset, debit balance. Plant and machinery क्या है? Asset, debit balance. Equipment क्या है? एसेट। फर्नीचर फिक्सचर क्या है? Asset. Cash in hand asset, cash at bank asset, debtors asset, बिल्स रिसीवेबल क्या है अगर आपको नहीं पता तो कोई बात नहीं, इसके बाद जो चैप्टर आएगा वो बिल्स रिसीवेबल के ऊपर होगा। वहाँ पर हम बात करेंगे कि बिल्स रिसीवेबल के कैसे सॉल्व करते हैं और बिल्स रिसीवेबल होता क्या है। स्टॉक क्या है हमारे लिए, asset, stock of finish goods asset. तो ये सारे जो एसेट है उनका जो बैलेंस है वो डेबिट बैलेंस है, इसीलिए सबका बैलेंस डेबिट साइड में लिखा हुआ है। परचेस हमारे लिए एक्सपेंस है, जब भी एक्सपेंस होता है तो उसका भी डेबिट बैलेंस होता है। कैरिएज इनवर्ड, कैरिएज आउटवर्ड, ये दोनों हमारे लिए एक्सपेंस है। अब आता है सेल्स में। सेल्स क्या है, इनकम, और इनकम का बैलेंस होता है क्रेडिट, तो सेल्स का बैलेंस जो है वो क्रेडिट साइड में आएगा। सेल्स रिटर्न, अगर सेल्स क्रेडिट है तो सेल्स रिटर्न डेबिट होगा, तो सेल्स रिटर्न का बैलेंस डेबिट में आएगा। परचेस रिटर्न, अगर परचेस डेबिट है तो परचेस रिटर्न क्रेडिट होगा, तो परचेस रिटर्न का बैलेंस क्रेडिट साइड में आएगा। इंटरेस्ट हमने पे किया तो हमारे लिए इंटरेस्ट एक्सपेंस हो गया, अगर हमने पे किया तो डेबिट साइड में आएगा। कमीशन मिला तो हमारे लिए इनकम हो गया तो क्रेडिट साइड में आएगा। सैलरी हमारे लिए एक्सपेंस हो गया तो डेबिट साइड में आएगा। लॉन्ग टर्म लोन लायबिलिटी है तो क्रेडिट साइड में आएगा। बिल्स पेएबल लायबिलिटी है तो क्रेडिट साइड में आएगा। क्रेडिटर्स लायबिलिटीज है तो क्रेडिट साइड में आएगा। एडवांस फ्रॉम कस्टमर, हमें कस्टमर से एडवांस मिला तो ये हमारे लिए लायबिलिटी, क्योंकि अब हमें कस्टमर को गुड्स सप्लाई करना होगा तो ये भी क्रेडिट साइड में आएगा। ड्राइंग्स जो है वो हमेशा डेबिट होती है क्योंकि बिजनेस से पैसा निकल रहा होता है। हम ड्राइंग्स की एंट्री क्या मारते हैं, drawings account debit to bank account या टू परचेस अकाउंट, तो यहाँ पर ड्राइंग्स का बैलेंस जो है वो डेबिट बैलेंस आता है। और एट the and ये दोनों का जो टोटल है वो हमेशा मैच होना चाहिए। इसका मतलब ये कि आपका ट्रायल बैलेंस बिल्कुल सही बना है। अब आते हैं कि अर्थमेटिकल एक्यूरेसी निकालने के लिए काम आता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आपसे कोई भी गलती हो गई बैलेंसेस लिखने में तो आपका ट्रायल बैलेंस गलत नहीं होगा, टैली नहीं होगा। अगर आपने कोई एक एंट्री का डेबिट साइड का अमाउंट अलग लिख दिया, क्रेडिट साइड का अमाउंट अलग लिख दिया, तो भी बैलेंस जो है वो टैली नहीं होगा। तो ये सारी बातें जो है आपको ध्यान में रखनी है। इसके बाद लोकेटिंग एरर, जो भी गलतियां हुई है, जैसे कि टोटलिंग की गलतियां होती है, या फिर पोस्टिंग के समय गलती हो जाती है, या फिर कैलकुलेशन के समय गलती होती है, जब अकाउंट का बैलेंस कैरी फॉरवर्ड करते हैं तब गलती होती है, और ट्रायल बैलेंस के टोटल में गलती होती है, तो ये सारी गलती आपको ट्रायल बैलेंस बनाने पे पता चल जाती है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद आता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए ये सारे बैलेंसेस काम आते हैं। कैसे काम आते हैं ये हम देखेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले चैप्टर में, जो कि चैप्टर नंबर 9 और चैप्टर नंबर 10 है। इसके बाद अब दोस्तों बात यह आती है कि ट्रायल बैलेंस कैसे, कितने मेथड होते हैं ट्रायल बैलेंस बनाने के लिए। पहला होता है टोटल मेथड। टोटल मेथड में आपको क्या करना है, जो भी आप अकाउंट बना रहे हैं, जो भी आप लेजर अकाउंट बना रहे हैं, उसका आपको बैलेंसिंग फिगर नहीं देखना है। आपको ये देखना है कि क्रेडिट साइड का टोटल कितना है और डेबिट साइड का टोटल कितना है, और वो दोनों को लिख देना है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। फॉर एग्जांपल अगर आपने बनाया परचेस अकाउंट। तो परचेस अकाउंट का आपको सारा का सारा जो डेबिट साइड का है टोटल वो और क्रेडिट साइड का जो टोटल है वो दोनों को आपको लिख देना है। ठीक है, मान के चलिए आपने बनाया राम का अकाउंट, राम आपका डेटर है, तो राम के अकाउंट का क्रेडिट साइड का टोटल कितना है और डेबिट साइड का टोटल कितना है विदाउट बैलेंसिंग। बैलेंस करने के बाद टोटल तो सेम हो जाता है, विदाउट बैलेंसिंग आपको टोटल करना है और लिखना है। ये मेथड होता है टोटल मेथड। दूसरा मेथड बैलेंस मेथड। आपको नाम से ही समझ आ रहा होगा कि हमको यहाँ पर इसका क्लोजिंग बैलेंस निकालना है और अगर क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट आया तो क्रेडिट साइड में, डेबिट आया तो डेबिट साइड में। तो ये होता है बैलेंसिंग मेथड। इसके बाद आता है टोटल्स कम बैलेंस मेथड। इसमें क्या होता है, कुछ नहीं होता, ऊपर के दोनों मेथड को मर्ज कर दिया है, यानी कि यहाँ पर बनते हैं चार कॉलम, क्रेडिट साइड का टोटल, डेबिट साइड का टोटल, क्रेडिट साइड का बैलेंस, डेबिट साइड का बैलेंस। और ये चारों में जो डेबिट बैलेंस और क्रेडिट बैलेंस वाला कॉलम होता है वो टैली होता है, और डेबिट टोटल और क्रेडिट टोटल वाला कॉलम होता है वो भी टैली होता है। तो यहाँ पर दोस्तों ऐसा बनता है आपका ट्रायल बैलेंस। अब यहाँ पर अगर आप देखना चाहें तो इसका एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है जो कि मैंने आपको शॉर्ट फॉर्म में समझा दिया है। तो अब दोस्तों आपको ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आ जाते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन दिया है मिस्टर रावत का। मिस्टर रावत का लेजर का बैलेंस आपको दिया है। आपको तीन मेथड लगाने हैं, टोटल मेथड, बैलेंस मेथड और टोटल कम बैलेंस मेथड। और आपको ये बताना है कि क्या यहाँ पर जो लेजर अकाउंट बना है वो सही बना है कि नहीं बना है। अगर आपका ट्रायल बैलेंस का टोटल टैली हो गया तो समझिए कि आपका लेजर बिल्कुल सही बना है, और अगर टैली नहीं हुआ तो समझ लीजिए कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है। अब देखिए यहाँ पर अगर मैं बनाऊँ सबसे पहला method total method. Total method में क्या होता है, दोनों साइड का टोटल लेते हैं। तो रावत के कैपिटल अकाउंट का टोटल हम जो है लेंगे और फिर उसको लिख देंगे। तो यहाँ पर देखिए रावत के कैपिटल अकाउंट का जो क्रेडिट साइड का टोटल है वो है 60,000 और डेबिट साइड का टोटल जीरो है, क्योंकि ये तो बैलेंस है, बैलेंस कैरी डाउन नहीं लेना है, ओपनिंग बैलेंस को लेना है लेकिन क्लोजिंग बैलेंस को नहीं लेना है। तो डेबिट साइड में जीरो, क्रेडिट साइड में 60,000। आइए देखते हैं रावत का कैपिटल अकाउंट। ये देखिए रावत का अकाउंट डेबिट साइड में जीरो, क्रेडिट साइड में 60,000 रुपीज। इसके बाद आएंगे हम रावत के अकाउंट के बाद आएंगे रोहन के अकाउंट में। रोहन के अकाउंट में देखिए डेबिट साइड में कैश 40,000 और क्रेडिट साइड का टोटल है 60,000। हमको क्लोजिंग बैलेंस का टोटल नहीं लेना है, ठीक है, हमको क्लोजिंग बैलेंस का टोटल नहीं लेना है। तो डेबिट साइड का 40 और क्रेडिट साइड का 60 रोहन का। आइए देखते हैं, रोहन का डेबिट साइड का 40 और क्रेडिट साइड का 60, ठीक है। इसके बाद मशीनरी का डेबिट और क्रेडिट देखेंगे हम कि मशीनरी का कितना है। मशीनरी का देखिए यहाँ पर डेप्रिसिएशन लगा है 3000 रुपीज़ क्रेडिट साइड में, और डेबिट साइड में कुछ भी नहीं है, तो डेबिट में 0, क्रेडिट में 3000। सिमिलरली राहुल के डेबिट में 75,000 और क्रेडिट में 55,000, ठीक है। बैलेंस को नहीं लेना है और आपको टोटल लिखते जाना है। ये देखिए यहाँ पर आपको मशीनरी का जो है 20,000 और 3,000, ओपनिंग लिखना है, ओपनिंग बैलेंस लिखना है, क्लोजिंग बैलेंस नहीं लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस जो मशीनरी का था वो 20,000 लिखा हुआ है, लेकिन क्लोजिंग बैलेंस को इंक्लूड नहीं करना है। सिमिलरली राहुल का 75,000 और 55,000, सेल्स का क्रेडिट बैलेंस 70,000, कैश में कितना आया कितना गया, कैश अकाउंट देखते हैं आइए। ये कैश अकाउंट यहाँ पर टोटल मारिए, ये हो गया आपका 1 लाख और यहाँ का हो गया 67,000। आइए देखते हैं कितना लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है सॉरी 57, टोटल कितना 57, कहाँ गया, 4 और 1 5 और 5 और 2 7, 57,000, ठीक है दोस्तों। तो अभी 1 लाख और 57,000 लिखा है। फिर वेजेस, डेप्रिसिएशन और परचेज। अब दोस्तों अगर आप इसका टोटल मारोगे तो डेबिट का और क्रेडिट का टोटल मैच हो जाएगा। ये हो गया आपका पहला मेथड। दूसरा मेथड बोलता है बैलेंस मेथड से बनाना है। तो अभी जितने भी क्लोजिंग बैलेंसेस है, जैसे रावत कैपिटल का कितना बैलेंस है क्लोजिंग 60,000, तो खाली क्रेडिट साइड में आएगा। अब आपको खाली क्लोजिंग बैलेंस लिखना है, ट्रांजैक्शन नहीं लिखना है, ठीक है। रोहन का कैपिटल, मशीनरी का डेबिट, राहुल का डेबिट, सेल्स का क्रेडिट, कैश का डेबिट बैलेंस, वेजेस का डेबिट और डेप्रिसिएशन और परचेज का डेबिट। तो यहाँ पर इसका भी टोटल जो है मैच हो गया, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर ट्रायल बैलेंस दो तरीके से बनता है, एक टोटल मेथड, एक बैलेंस मेथड। बैलेंस मेथड में खाली बैलेंसेस लिखना है, क्लोजिंग बैलेंस, और जो टोटल मेथड है उसमें ओपनिंग के साथ टोटल करना है, लेकिन क्लोजिंग को नहीं लेना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर ये दोनों मेथड है। और जो तीसरा मेथड है उसमें क्या करना है, आपको दोनों को मिला के लिख देना है, ऊपर के दोनों को मिला के लिख देना है और आपका काम खत्म हो गया, और कुछ नहीं करना है आपको, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आप चाहें तो एक क्वेश्चन बना सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अब आपके लिए बहुत ईजी हो गया है। अब आते हैं कि कॉमन एरर जो है कौन से कौन से होते हैं ट्रायल बैलेंस में। सबसे पहला error in totalling of debit and credit balance. जब हम डेबिट और क्रेडिट बैलेंस का टोटल मारते हैं तब कोई गलती हो सकती है। सब्सिडरी बुक के टोटल में गलती हो सकती है, पोस्टिंग के समय हो सकती है, अकाउंट बैलेंस को हमने गलत कॉलम में दिखा दिया ये भी गलती हो सकती है, या फिर हमने कोई ओमिशन कर दिया अकाउंट बैलेंस में तो भी, ओमिशन यानी कि लिखना ही नहीं, छोड़ देना उसको।
Error in calculation उसकी वजह से हो सकता है, error in posting a journal entry, error in recording a transaction, error in recording a transaction in subsidiary. तो ये सारी चीज़ें जो है कॉमन एरर्स है जो कि ट्रायल बैलेंस में आपको पता चल जाते हैं। फिर दोस्तों यहाँ पर ख़त्म हो जाता है आपका ट्रायल बैलेंस के सारे कॉन्सेप्ट और अब आता है यहाँ पर rectification of error. दोस्तों rectification of error जो है वो हम बाद में करेंगे अगले वीडियो में। तो अगर कोई यहाँ पर इलस्ट्रेशन है ट्रायल बैलेंस का तो मैं आपको वो डेफिनेटली दिखाना चाहूँगा कि कैसे ट्रायल बैलेंस आपको बनाना है। दोस्तों ट्रायल बैलेंस के लिए कोई अलग से क्वेश्चन नहीं है, इसमें trial balance and rectification of error का क्वेश्चन दिया हुआ है। तो जो भी क्वेश्चन है वो हम अगले वीडियो में लेंगे और अगले वीडियो में हम rectification of error भी करेंगे और साथ ही साथ ये सारे क्वेश्चंस भी करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये ट्रायल बैलेंस का कॉन्सेप्ट समझ आया तो वीडियो पर लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ। और ये वीडियो जो बहुत शॉर्ट है, 16 मिनट के आसपास का वीडियो है, तो इतने में पूरा ट्रायल बैलेंस का कॉन्सेप्ट कवर हो चुका है। तो अगले वीडियो में मैं आपको rectification of error सिखाऊंगा और साथ ही साथ यहाँ पर हम इलस्ट्रेशन करेंगे और देखेंगे कि क्या क्या होता है rectification of errors के अंदर। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।